आप विकार अंबिया आप विकार अंबिया आप जमाल किर्दिगार आप विकार अंबिया आप जमाल किर्दिगार आप के नाम पर दुरूद एक नहीं हजार वाँ आप विकार अंबिया आप जमाल किर्दिगार आपके नाम पर दुरू एक नहीं हजार बार और आपके नाम के निशार आपका नाम पाक है आपके नाम के निशार आपका नाम पाक है कल्ब हुसैन में लहू दस्ते अली में जुल्फिकार आपके नाम के निसार आपका नाम पाक है कल्ब हुसैन में लहू दसे अली में जुल्फिकार एक मैदन पेश करता हूँ उन्वान है कसव़ूर हुदूर के सुभा दम जब बज में बुल में चह चहाते हैं तयूर सुभा दम जब बज में बुल में चह चहाते हैं तयूर और पौफटे जब छिल मिलाता है फजाए शब में नूम और रोशनी जब पर्दे जुलमत से करती है जवूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होंगे हुदूर तब मुझे महसूस होता है कि रोशनी जब पर्दए जुलमत से करती है जहूर तब मुझे महसूस होता है कि चा होगे हुदूर चा होगे हुदूर और चांदनी के तार जब बुनते हैं दामे अंकबूर चांदनी के तार जब बुनते हैं दामें अंकबूर और सूरत घारे हिरा होता है जब शब का सुकूर और उभरती है उफुक से एक जबीं सजरश के तूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होंगे हुदूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होंगे हुदूर और एक हवाए सर्खुशी में जूमते हैं जब नहाल जब अजा बनकर चमक उटती है आवाज बिलाल तब मुझे महसूस होता है कि क्या होंगे हुदूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होंगे हुदूर जब उजाले तो देते हैं अंधेरों का गुरूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होंगे हुदूर और सुबह सादिक की तरह सिद्धीक था जो वो हसीन दौलत लोहो कलम का जो अमीन था वो अमीन दौलत लोहो कलम का जो अमीन था वो अमीन और जब कलम की रोशनी बनते हैं ये अलकाब नूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होंगे हुदूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होंगे हुदूर कुज़े दिल में समा जाती है जब अर्जे बसीड कुज़े दिल में समा जाती है जब अर्जे बसीड और नीम खावी नीम वा आँठों पे होती है मुहीड नीम खावी नीम खावी नीम वा आँठों पे होती है मुहीड और जब पूरी तरह बेदार होता है शहूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होंगे हुदूर और जब पूरी तरह बेदार होता है शहूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होंगे हुदूर और खंदको बद्रो उहद से ताब दश्टे कर बला फातहे खैबर से लेकर ताहुसैन बावफा हर जरी जब आप से निस्बत पे करता है गुरूर तब मुझे महुस होता है क्या हूँ वे हुदूर हर जरी हर जरी के खंदको बद्रो उहद से लेकिता खंदको बद्रो उहद से ताब दश्टे कर बला फातहे खैबर से लेकर ताहुसैन बावफा हर जरी जब आप से निस्बत करता है गुरूर तब मुझे महसूस होता है क्या होंगे हुदूर क्या होंगे हुदूर और जौब अदामा सौत में जब गुशती है बर्मला जौब अदामा सौत में जब गुशती है बर्मला अल्मजमिर, अल्मुदसर, अल्मवश्चिर की स्दा जौब अदामा सौत में जब गुशती है बर्मला अल्मजमिर, अल्मुदसर, अल्मुवश्चिर की स्दा और जब पुर्ण की आयात से उटता है नूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होगे हुदूर और जब पुर्ण की आयात से उटता है नूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होगे हुदूर मन उलाज़ो कि कुछ नहीं है पास मेरे कुछ नहीं है पास मेरे एक तसबुर के सिवा कुछ नहीं है पास मेरे एक तसबुर के सिवा पहिर बी जब मेरा तहयुर देखता है कुछ जरूर तब मुझे महुसूस होता है कि का होंगे हुदूर पिर भी जब मेरा तहयूर देता है कुछ सरूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होगे हुदूर और जब मलक भी ना था होते है मेरे साथ साथ और जब मेरे शानों पे होता है किसी सूरच का हाथ जब मलक भी ना था होते है मेरे साथ साथ जब मेरे शानों पे होता है किसी सूरच का हाथ और जब मेरा दिल जुल्मत दुन्या से होता है नफूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होगे हुदूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होगे हुदूर और विजलियां जब तूटती हैं खून के औराक पर आधियां जब संसनाती हैं मेरे आपाक पर उनके सद्के मुत्माइन रहता है कल्ब नासबूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होंगे हुदूर और उनके कदमों की तजल्ली मेरे सुभो शाम पर उनके कदमों की तजल्ली मेरे सुभो शाम पर वो हमा रह्मत है सहबा और उनके नाम पर और उनके नाम पर बखश देता है खुदा जब मुझ से आती के खुशूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होगे हुदूर और उनके कदमों की तजल्ली मेरे सुभो शाम पर वो हमा रह्मत है सहबा और उनके नाम पर बखश देता है खुदा जब मुझ से आती के खुशूर तब मुझे महसूस होता है कि क्या होगे हुदूर बसद अदब दर्खास कर रहा हूं जनाब खतीव आलम इसलाम अल्लामा रशी तुरावी साहब से के सरकार जहमत करमा कि क्या झाले तक्षेंत Toutब तुरा झाले वाले तर्साना जना चरतुआ है जनावा जिका लृदु झे ऍदएैंत अजया ! आओदा विल्लह जित्cess मिल्य को वियुदी झालीम मिन शियुत वि स्पृन अजाउ के वियुद को परेने लुदीन शियुत को जाओना धानु तर्तौक खोजा सलाम आला नव नविना सय्दील मुर्सलीन अन्नब्यल मक्यल मदनील अरबील परशील फततता हम सथरे महतरं सथर्द तावीया उलमा एकराम एक ऐसे वक्त पर हजरत मौला ना तौकिर हुसान साथ जैदी ने मुझसे इस तक्रीर की गाहिश की जब के मैं अपने हाथ में कोई ऐसी सलाहियत नहीं पा रहा था किसी एक अहम मसले पर गुस्तगू के लिए अपने आपको पात तकून या बना सकून लेकिन इनके हुक्म की तामील थी और दूसरे वजीर अचाफ मुलाना कौसर नियादी जहब की एक तक्रीर का अक्तबास आज अखबारों में शाया हुआ और उसको उन्वान इस तरह से दिया गया था के हमारा निजाम तालीम नाकिस है और इस पर नजर इसानी की दूर्ष है ये एक मेरे लिए ऐसा महर्रिक था के मैं चाहता था के अपने तालीम याफ़ता सुनने वालों के सामने और इन्हें की मौजूदगी में चन्द अहम मसाइल को पेश करूँ और ये वाज़ करने की कोईश करूँ कि जो आपने कहा है या जिस तरह से के प्रेस ने आपके बयान को शाया किया है उसमें आप न सिर्फ हग बजानिब है बलके वक्त का तकादा ये है के बुनियाद कुरान पर सारे उलूम की बुनियाद को काईम किया जाए और जामियाद को हिदायत की जाए के वो बौटनी बयालोजी फिजिक्स केमिस्ट्री बेक्टिरियालोजी और इसी तरह से अस्ट्रोनमी अग्रोनमी और फिर इल्म तबकात अलार्द नबातियाद हयातियाद इल्म हयात इन तमाम उमूर की तालीम देते हुए पहले ये तै करें के खुरान की कौम सी आयत महर्रिक बन रही है ये एक अहम तरही मसला है वक्त का और जाहिर है के जब एक जम्मदार वजीर किसी जल्से की सदारत करता है तो उससे तवक्को भी यही की जाती है कि वो एक ऐसा लाएह अमल बतला है के जहां से हम ये गोर फिक्र कर सकें किस तरह से हम अपने आप को दुनिया की निगाहों में रूशनास करें और किस तरह से अपने आप को पह्चनवाएं मैंने मौलाना तौकिर हुसाइन साथ जैदी से ये इस्तदा की थी के दो चार मिनट मैं शायद अपने लिए पसंद करूंगा तक्रीर के लिए मगर अकायक आज के इस बयान को देखने के बाद मेरे दिल ने ये चाहा कि मैं पहली मतबा सही माना में आपकी नुमाइंदगी करते हुए अपना मौकिफ सदर मुखतरम पर वादे करूं और ये बतलाओं कि इस मसाले में हम क्या समझते हैं सबसे पहली बात जो काबिल गोर है वो ये है कि इनसान के ताकुल की तकलीक तोहीद नहीं है खुदा एक है ये इनसान की आकल नहीं पहचाना हूँ बलके सूर अंबिया में जब ये कहा गया युमना तिस्समा के तैइस सिजल लिल्कुब कमा बदाना अबलकल कि नुईरह वादन अलियना इना कुना फाइलीन वलकद कटबना फिल्जबूर मिन बाद जिकर अना अर्द ये लिसुआ इबादिया शालिए शालिए इना फी हादा लबलाओन लिकोमना बदीन वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिलालमीन कुल तुम कहदो आय रसूल तुम कहदो जो आलमीन के लिए रहमत बन कर आये हो अन्नमा यूहा इल्या अन्नमा इलाहकुम इलाहुन वाहिद वहल अन्तुम मुस्लिमों मुस्पर ये वही की गई है कि तुमारा खुदा एक है क्या तुम तस्लीम करोगे को तौहीन इलाही का तसवर ना सुकरात ना अरस्तू ना अफलाटू ना किसी नबी या किसी नबी या अलु अज्म के फिगर की तखलीक नहीं है खुद सरकार दौारम ये कहते हैं कि मुझे वही आई बिलकुल इसी तरह बिलकुल इसी तरह किसी बशर का मकाम नुबवत पर पहुँचकर उस मंदल पर जाना कि जिसके लिए आज तहली मरतबा मैंने मौलाना मतीन गदीद की दान दिये जुम्ला सुना कि कद जाकु मिन अल्लाह नूर वकिताब मुबीन कि जा उन्होंने बतलाया कि नभी नूर है नभी नूर है तो नूर के माना ही यह है कि जिसकी चमक दमक हमेशा रहे जिसकी जोशनी हमेशा बाकी रहे वो नूर है ये किताब मुबीन है ये भी बाकी है वो भी बाकी है बगएर नूर के किताब नहीं बगएर किताब के नूर नहीं तो इस इतबार से वो जातिक गिरामी के जिसम के लिए ये कहा गया कि वो नूर है कि वो इंसानी ताकुल की तखलीग है कि ये नभी है नई वो भी वही की सूरत से इस बात पाती है शकल कि ये जैसे खुदा की तोहीद वही से साबित है वैसे नभी की रिसालत वही से साबित है ये दूसरी मंदल इसके बात जहां नभी की रिसालत वही से साबित है वहाँ उस रिसालत की शान ये है कि आरे कलाम हक बे जबान मुहम्मदा हाँ, हग का कलाम और मुहम्मद की जबान हग का कलाम और मुहम्मद की जबान तो नतीजा ये हुआ कि इस कलाम ने जो जबाने मुहम्मद पजारी हुआ दुनिया को ये बतलाने की कोशिश की कि जब तक के नूर मुहम्मद बाकी है इस कलाम में भी वो ला मतनाहियत बाकी रहेगी इस कलाम में भी इतना ला महदूद होने की कैफियत बाकी रहेगी कि फक्र औ नजर की दूरत होगी कि कहां से कौन सी आयद को इस इल्म की बनीजाद बनाएं बाहिए लाए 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 अब उसके बाद उस इनकिशाफ को कुरान पर मुसल्ट करें हम यह नहीं जाएंगे हम यह चाहते हैं कि कुरान पर के तहरीक हासिल करें उसके बाद इनकिशाफात को देखें ताके पता चले कि यह कहां तक सही है कहां तक गलब अब ये गुटबू इल्मी हो रही है जराता आप साथ दे और जाहर है कि मैं कोशिश दमर की कर रहा हूँ कि सिर्फ इनी के बयान की थोड़ी सी वजाहत हो तो कि शायद इससे कुछ काम लिया जाएगा और शायद मैं खुद काम लूँ पहली चीज़ वो ये कि खुरान मजीद ने आलम तक्रीम तर गुटबू की आलम तक्रीम तर गुटबू की सुरह अंबिया और बे अक्तियार आयताई इनना समावाती वलार कानता रत्खन सफटकना हुमा ये जमीन और आसमान एक सिदा बसता थे हमने इसको फार दिया ये आयत मुतशाबस थी वो कम उस दिन बनी जब न्यूटन ने माद़ सुदैमिया की तह्तीश कर गई है बतलाया कि ये सब कुछ मिला जुला था गर्दिश मुसलसल से ये चीज़े टूटी तो आसाब अपनी जगह पर चांद अपनी जगह पर तारे अपनी जगह पर जमीन अपने मकाम पर आया ये नेबुलस स्टेइड अफ लाइफ था जो टूटा ये फिज़ाए बसता थी हमने उसको चाक चाक किया हमने उसको फार दिया देखिए इससे बिहतर क्रियेशन पर कोई तहरीक आप को नहीं मिलेगी जो पुरान ले तहरीक दी है इंजील को देखिए तारायत को देखिए जबूर को देखिए तक्वीन का मतालब है पहली आये सुरह अंबिया इननस समावाती वलार्द कानता रस्खन सबतकना हुमा जैसे क्रियेशन है उसके पाद एवलूशन इर्तिकाद कैसे तरक्वी हुई कैसे आगे प्रहा और ये वो मंदल है कि जहां बेक्यार सुरह हिजर में आपायत परहेंगे कोई शाय ऐसी नहीं है जिसका खिजाना हमारे पास नहो हम गदर मालूम से हर शय को नादिल करते जाते हैं एवलूशन ये थियोरियक एवलूशन क्रियेशन एवलूशन और उसके बाद एक मरतबा आप आगे बढ़ जाएं तो पता चलेगा कि जब आप जमीन को देखेंगे उसकी साफ को देखेंगे तो पहली नजर आप की उन अधीमलमर्तबत जबाल पर पड़ेगी उन पहाडों पर पड़ेगी कि जिनको दुनिया ये समझती सी कि उसकी वजाद से जमीन खाएंगे उस चौरी को गुरान ने बातल कर दिया उस चौरी को गुरान ने बातल कर दिया और बेख्सियार तुम समझते हो कि पहार अपनी जगापर काईम है यः बादलों की तरह से हरकत करते है पोरी थेवरी है पहारों के तूजने इसके तुकड़े तुकड़े होने एक मकाम से दूसरे मकाम से चटानों के जाने और इस अरह से पूरे पूरे पहार से मुंतों होने के लिए जिसके वास्ते सर अलिवर लाज़ ने पहारां की तक्वीम के म्तलफ कहा ऑनलाइक क्लाइवर प्लाउड बेगो तो और आगे अजीब मन्दिल क्योंकि एक मसला आप में छेयो दिया है मैं मसला ना चाहता हूं कि कुरान मजीद में कितने महर्रकाश है और इसके साथ एक वो मन्दिल आती है कि जहां हम बेख्तियार देखते हैं कि हरकत शम्स और कमर निजाम बतली मुच में शम्स और की हरकत को थाबित नहीं किया है और का हर्ची आत्मानों में जुड़ी हुई है मगर सुरह यासीन ने उस नजरिये को बातिल कर दिया और बेख्तियार का वो शम्स और तज्री या मुस्तकर लिल्हा जालेक तख्दीर आत्मान अपने मुस्तकर की तरफ चला जा रहा है या मुकद्रात अधीब अलीम में पे है याने पूरे सुलार फिर्स्टम को लेकर मिर्री को अतारुत को जुहल को जुहरा को मुच्टरी को जमीन को सब को लेकर 27 माईल पी सेकेंट की रफ्तार पे आप आप शुमाल की तरफ जा रहा है नहीं मालूम कहां से फिला में बुसाता आई कहां से बुसाता आई अब ये बुसाते फिला को देखिए सुरह जारिया वस्समाव बनाईना हा बाईदिन वैन्ना लमूसरून और आसमानों को हमने अपनी खुद्रत से बनाया है और हम वस्सात देते जा रहे हैं वस्समाव बनाईना हा बाईदिन वैन्ना लमूसरून हमने आसमानों को अपनी खुद्रत से बनाया हम उसको वस्सात देते जा रहे हैं तो आपने देखा इसको कहते हैं इस ते लाह में साइंड की एकस्पेंशन आफ इस पेस यह में फिदा बढ रही है फैर रही है कहा जा रहा है यह कारवान हया इसको यूरप में पहले देखा यह हमने इस अंदादा यूरप में पहले लगाया यह हमने और फैर अज़ी मंदल पर देखिए एक मखाम कह जहां आफ अबसा वो तवल्ला सूरे का नशान अपसी कह जहां बतलाया फल जन्मुर इला तामे ही इनसान अपने खाने पे तो गोर करे तरकारिया कैसी है फल कैसे है फवाके कैसे है दरख कैसे पैदा होते है यहने साथ आयते एक एबाद दिगरे सूरे अबस में आई है कि जिसमें हयाती यह इन पकुष्टकू की है कि कौन सी खिदा खाई जाए कौन सी खिदा को छोड़ दिया जाए जब तसब्र भी नहीं था हयाती इनका खुरान ने इनसान को मुशाहिदे की दावत दी अरे खाने का तो मुशाहिदा करो जखिए एक मंदिल है गिदा दो किसम की है एक जिसमी है एक रूही है अगर यह आयत मुकमल है तो फल जन्जुग इनसान इलातामही इनसान मुशाहिदा करे अपने गिदा का तो ये मुशाहिदा करे कि खाता क्या है और ये भी मुशाहिदा करे कि इल्म किसे ले रहा है इसलिए कि वो गिदाय रूहा नहीं आए अगर गलत मकाम जा इल्म आ जाए अगर गलत मकाम जा इल्म आ जाए तो फिर वो इल्म बेकार है एकबाल यूरप गए थे और यूरप जब पहुँचे और अपने तालीम के अर्थे को खत्म किया तो बेखतियार काओ तेरे मुहीत में कहीं गोहर जिन्दगी नहीं यूरप से काओ तेरे मुहीत में कहीं गोहर बिन्दगी नहीं धून चुका मैं मजेख चुका मैं माउज माउज धून चुका सदफ सदफ धून चुका मैं माउज माउज धून चुका सदफ सदफ खीरा न कर सका मुझे जल्वे दानिशे फरंद सुर्मा है मेरी हांक का खाके मदीना हो नजा तेरे मुहीत में कही गोहर जिंदगी नहीं देश चुका मैं माज माज धूं चुका सदफ सदफ खीला नकर सका मुझे जलवे दाउनिश फरंग सुर्मा है मेरी आँका ताके मदीना उनजाफ इसी निजबत से बानियान मीलाद ने अपना नाम रखा है मुहिबाने मुहम्मद उ आल मुहम्मद ताके मदीना उनजाफ साथ साथ रहे याने आई भी याने आई भी याने आई भी याने आई भी देखिए यह सूरे नारियाथ यह सूरे अबस वो तवल्ला किया है कि जहां इंसान को यह हुकम दिया गया कि अपने खाने का मुशाहिदा करे एक लग साइंस की बुनिया तिन चीज़ों पर है आप्जरवेशन, एक्सपरिमेंट, बिजनेस यूकिलिटी पहले मुशाहिदा करो, तजर्वा करो, दूसरे तजर्वा करो तीसरे यह देखो कि तिजारती इफादियत क्या है मुशाहिदे की दावत, ना इंजीन ने दी, ना तौरात ने दी, ना जुबूर ने दी सिर्फ पुर्ण ना मुशाहिदे की दावत दी पूरह आराव अब लम यंजरू फी मलकूत समावात वालाव वामा खल अल्लाव मिन शैथ वान असाव यकून खद उख्तरब अजलहुम वब अय्य हदीस नबाच हूई क्या हो गया ये मुशाहदा चू नहीं करते मलकूत समावात वाल्ज में वाउ चू नहीं करते क्या हमारा होल्ड क्या है हमारा कंट्रोल क्या है अगर इनोंने मुशाहदा नहीं किया तो इसको माउत आएगी पुरान ने हमको दावत मुशाहदा दी इंजील ने मुशाहदे से रोका इंजील ने मुशाहदे से रोका संतावी ने तफ्सीर कभीर में लिखा कि मुसल्मानों का दवाल और यूरप का अरूज एक नुक्ते से है मुसल्मानों का दवाल ये कि दीन को छोड़ा यूरप का अरूज ये कि उन्होंने भी दीन को छोड़ा मुसल्मानों का दवाल इसलिए आया कि इनके पास जीन अने साधत था छोड़ दिया और उनको उरूज इसलिए आया कि उनके पास मुझखवाद थे मुहमलाद थे असातीर अफ़ली इन थे अंबिया के दामन पर गुनाहों के डाग डाले गए थे अंबिया की जिन्दगी को उन्होंने गुनाहों ते भर दिया था उनको मुझख़दे की दावत नहीं दी गए थी उनको सोच गोर सेकर की इजाद नहीं थी यनी लोगों सजा यताधिया नहीं दी गए केपलर को वायद कर दिया गया हर एक मुहकित को सजा यूरuff में पोप ने दी ये कहके का नईी बात कैसे करता है और कुरान मुतल्सल इन वाकियात से सद्धा बरस पहले वो शाहिदे की दावत दे चुका था यही वज़ा है कि आपकी मशूर किताब लेवरली में मंगवा लीजे ये किताब है जॉन होमियाड दे ग्रेट केमिस दुनिया के मशूर कीमियादाम दुनिया के मशूर किमिस इस किताब पहली तस्वीर है जादर इबन हैयान कूफी की और उसके नीज़ा लिका हुआ है दिस्टाइबन लॉफ इमाम जापरेशादे जान होमियाड दे ग्रेट केमिस किताब का नाम है सारे दुनिया के किमियादानों का दुसकरा है आगाज किया जापरइबन हयान और उसके बार लिक्षा कि उसमे पाथ सो किताबे कमिस्ट्री पर लिख् Entertain पाथ सो किताबें कमिस्ट्री पर लिख् Qian उसमें ते बत्तेश किताबें 1940 में मिद्व ने शाया की उसमें 27 में किताब और 29 में किताब का आगाज ही यह है कि जारिब ने हैंने का काल अली स्यदी वो मौलाई जाफरिब ने मुहम्मद अनक्चो भादा सकत कतब तो मुझसे मेरे सर्वर उसरदार जाफरिब ने मुहम्मद ने का कि मैं ऐसा लिखूँ मैं ने लिखा आप देख रहे हैं यह सारी चीज़े हमारे पास थी हमने सिब में जर्राही का आगाज किया हमने घर्याल बनाना शुरू किया हमने उनलुस में आप रसानी के जराए बत राए हमने इलाज हैवानाथ पर गुप्तगू की हमने सारों की मंदिलों गुताय किया और वो नभी यह उम्ली नभी यह उम्मी फटी हुई कमली में अपने आपको लपेट कर काइनाथ का मुशाहिदा करके सुनाने वाला सुरह यूसुफ के जरीए से सुना रहा था कि फक्त सितारे साथ नहीं हैं साथ नहीं है इन्नी राएदू अहद असर कौगबन वाशम्जू वाल्कमरू राएदू हुम्ली साजदीन बाबा मैंने देखा ग्यारा तारे आफ़ताब और मेहताब मुझे सजदा कर रहे हैं तो आपने देखा तेरा सैयारे हो गए हरका साबिछ हुई साबिछ सैयार हो गया आज दुनिया ने रख्रीम किया कि साथ सैयारे नहीं है तेरा सैयारे है तो इस मंदल पर उस दूर भी इन निगाहने जब कुरान के पेगाम को दुनिया के सामने रखा तो ये कह के रखा अतीव आवाद और एका इजल तबसब अलेकुम उल्फितन का किताल लैनिल मुझ्रिम जब तुम पर अंधेरे अच्छा जाएं अंधेरी रातों की तरह अलेकी आकिरी वसीयत मरते वाद अपने बच्चों से वाल्ला लाफिल कुरान ला यद्दिकुकुम बिलामल वहीखियुकुम हाँ हाँ कुरान का खियाल रखो कहीं इस पर अमल करने में तुमारा गैर तुम से आगे नब जाएं आपने देखा इस तरह से इस कुरान की हिवादत की गई इस तरह से इस कुरान की हिवादत की गई और अब वक्त आ गया है अब वक्त आ गया है जैसा के ये तजवीद आ रही है जैसा के ये तहरीक आ रही है के पूरे निदाम तारीम को बदनने की दूर्वत है बड़ी दिल्चस बात तुनेंगे जनारे सादर जर्मनी का आखरी पाथशा इसकी 75 मी सालगरा हो रही थी फ्रेड्रिक डग्रे इसमें बर्लिन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स को बुला के कहा के मेरे लिए क्या तो सालगरा होगी तो बर्लिन यूनिवर्सिटी के औरियंटेलिस्ट प्रोफेसर्स ने कहा यानि जो मश्रकियात का आलिम था कि मैं आपके लिए तुफाला हूँगा आपके सालगरा में चुनाचे जो ताफ़ावी आगया वो क्या था इसलाम का निजाम ताली ये किताब जर्मनी में लिखी लई लाहूर में अर्दू में तर्जमा हुआ लाहूर में किताब मौजूद है किताब मौजूद है इसी तरह से इस वाके के साथ इसलाम का निजाम तालीम सदर उला में क्या था जिसकी एक मामूल इसी बात यह थी कि उसने लिखा उस प्रोफेसर ने कि मुसल्मानों को एक हदद थी कि राज को जब इशा की नमाज से फारग होते तो हर एक परोसी दूसरे के घर पे जाता और कहता ये मसला समझ में आया तुन भी समझ लो वहां मदर्से नहीं खुले थे मदर्से नहीं कुले थे मगर तालीम आएम थी तो हपने देखा टिब में तरकी हम करें कीमिया में तरकी हम करें केमिस्ट्री हमारी हो नुजूम पर हुकूमत हमारी हो इस पर लाफ महकिक तूसी बनाएं फल्सफे में फाराभी काम करें मुझाब मुझाबी पर राजी तिप के मुझेलाद को हल करें बू अली स्रीना शिफाजेशी किताब लिखे और एक मतब़ थी उसके बास सन्नाटा था जाए फिर उसके बास सन्नाटा था जाए और अब निगाहें यूरप की तरफ समझ रहे हैं वो यूरप को हमजवार अपना अगबाल समझ रहे हैं वो यूरप को हमजवार अपना सितारे जिनके नशेमन से हैं जियादा करीब सितारे जिनके नशेमन से हैं जियादा करीब वो यूरप को हमजवार समझ रहे हैं इसलिए कहाओ, खुले हैं सब के लिए गर्वियों के मैखाने, उलूम इतादा की सरमस्या बुना नहीं, इसी सूर में पोशीदा मौद भी है तेरी, तेरे जिगर में अगर सोदे लाई लाह में, पुरान की बुनियाद पर चलो, और या पुरान की बुनियाद पर एक एक महत सबा करो, कि यह कहां तक आके बाउ सकता है, और हम इन महरकाद को लेकर कहां तक जा सकते हैं, तो फिर आपको पता चलेगा, कि वाकिए आप में बड़ी काबियते थी, अब या सन्नाटा कैसा, अब या नींद कैसे आ गई, अब तो हरकत का दुमाना है ना, अब तो इनसान क यह बेदारी लाजिम है, अब तो परिशानी, अब हम जब यूरप की बातें करते हैं, वो चांद में चले गए, उन्होंने मिरुरीक तक पहुंचने की कोशिश की, तो तूदादे चमन सुनते हैं, इस तरह कफस में, जैसे कभी आँखों से गुलिस्ता नहीं देखा, रुदादे चमन, रुदादे चमन सुनते हैं इस तरह कफस में, जैसे कभी आँखों से गुलिस्ता नहीं देखा, अरे गुलिस्ता तुम्हारा है, यह तुमने उलूम को मुन्तकिल किया है, यूनानी उलूम तुम्हारी तरह से गए हैं, तुम्हारी तरह से गए हैं, उन् उमते हासल किया है। अपनी तरफ देखें जमाने भर का मूँ डगते हैं क्या अपनी तरफ देखें बसर करना है जिनको रंगो भूए राएगा होकर जमी करवड बदलती है बलाए आसमा होकर जमी करवड बदलती है बलाए आसमा होकर यही वो मंदिल है कि जहां बेक्तियार तक्रीर को कात्मे को पहुँचाते हुए सिर्फ इतना कहुँ और अपने खुलासे कलाम पे आऊँ अरे ओ जलने वाले काश जलना ही तुझे आता ये जलना कोई जलना ही तुझे आता ये जलना कोई जलना है कि रह जाए धुआ हो अरे वो जलने वाले काश जलना ही तुझे आता ये जलना कोई जलना है के रह जाए धुआ होकर उचो ऐस होने वालो सर पधू पाई कियामत की कहीं ये दिन नड़ल जाए नसीब दुश्मना होकर कहीं ये वक्त दूसरों के लिए मुफीद नसाबित हो इस चांसलर्स कुबूल करें बशर्टे के मिलते इसलामिये पाकिस्तान के वो मुळलमीन कुबूल करें के जिन को पहले ये पढ़ाया जाए के पुरान क्या है और उसके बाद उसके बाद वो ये बतलाए क्या रहे वो जो हम पढ़के आये थे वो तो यहाँ है ना बस मैं जर्फ अपने चन्द गुज़ारिशाद पेश कर रहा था इनके बयान से मुताफिर होकर और मुलाना मतीन खतीब का मैं सही माना में शुक्र गुज़ार हूं कि उन्होंने सही मुस्लिम की दोनों हदीसों को आज पेश कियाओ दोनों हदीसों को पेश कियाओ वो हज़त अलविदा के मौके पर वो हज़त अलविदा के मौके पर कि तुम मैं दो चीज़ें छोड़ रहा हूं पहली मतलब आपने कहाओ किताब उसुनत बाद में आपने कहाओ किताब औ इतरत मैं सिर्फ इतना आप करना चाहता हूँ कि पेगंबर में तजाद बयानी नहीं होती तजाद बयानी नहीं होती बात इतनी ही है कि इतरत को इसलिए छोड़ा कि इतरत ही मुहाफिजे सुनना के कि इतरत ही